लो को कि है लो फ्रेंट्स वेलकम बेक टू यूटूब चनल तो एक बार फिर आप सभी के लिए health department की जौब बेकेंसी का नौनिफिकेशन आप सभाके के लिए लेकर आए हैं तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले थीजिए और जैनल सबस्कार्प्न करें तो सब्से मिपएंगे, तो सबसे पहले यहां पर गकर बात करेंगे, कि यहां पर कौन-कौन से पत्सा मिलें कौन-कौन से पत की लिए आपर बेकेंसी निकाली जा रही है तो उसके बाद हम बात करेंगे कि कहां से निकाली गई है इसकी लास्ट डेट क्या है आप इदर कैसे करना बाकी सब डेटिल चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर देखे कोई यहां पर रेगुडर बेसेस की भर्ती नहीं इस पर लखा हुआ है रुक्रिट्मेंट एजेंसी का नाम है डी एसी और जो आपका मंथली बेतन है वो है 32,670 रूपए है अब बात करें क्वालिपिकेशन की तो यहां पर आपका 12 इंटर्मीडियेट साइन सब्जेक्ट से एंड एनेस्टी से टेक्निशन के डिप्लोमा होना आवसा के एंड मस्ट भी रजिस्टर्ड इन एपी पी एमबी से आपका रेजिस्टर्ड होना आवसा के एपी पीमबी का मतलब है अंत्रप्रदेश मेडिकल बूर्ड तो यहां पर देखेंगे और्यो मेट्टी से एंड आपके पास में बीएसी डिग्री है इस पीच लेंग्वेज से तो आप इस पर पर एपलाई कर सकते हैं नेस्ट पत के हैं बायो मेडिकल इंजीनियर नंबरों पोस्ट दो हैं बेतन यहां पर चंगवन हजासाट यहां पर बीटेक एम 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 टेक एम वाले कंड़ेट्स अपलाई कर सकते हैं नेस्ट पोस्ट है कार्डियो लॉजी टेक्निशन की टोटल दो पोस्ट हैं कॉंटेक्ट वेशिस मत्ती से अच्छे सो सत्तर रुपए तो यहां पर बीच डिग्री होना चाहिए एंड आपके पास में डिपलोमा है कार्डियो लॉजी टेक्निशन साथ में दो साल का एलेक होना आवसक है नेस्ट पद है कैथ लेप टेक्निशन ग्रेट टू का दो पोस्ट हैं यहां पर बेतन बत्ती से आज 670 रुपए क्वालिपिकेशन हैं यहां पर लिखा हुगा मस्ट पोस्ट बीएस सी कार्डियो केर टेक्नोलोजी एंड कार्डियो वेस्कुलर कर सकते हैं एंड उसका डेटल टेक्निशन की एक पोस्ट हैं यहां पर आपका इंट्रमेडियर मागा गया है एंड यहां पर डेंटल मेकेनिक कोर्स होना चाहिए आपके पास में एंड लिखा हुगा है डेंटल कॉंसल आप इंडिया का इस टूट से आपने डेंटल मेकेनिक के कोर्स किया हो तो आप एपलाई कर सकते हैं नेस्ट हैं यहां पर लिखा हुगा मस्ट हेब रिस्टर्ड स्टेट डेंटल काउंसल से आपका रेजिस्टेशन होना चाहिए कि नेस्ट पोस्ट रेड़ी ग्राफर की तेरा पोस्ट है यहां पर आपका सर्टिपिकेट इन सी आरे डी आर जी ए डी एम आई टी कोस्ट होना चाहिए अउसका रेजिस्टेशन नेश्ट पर लगा सकते हैं कि यह डी पोस्ट नेश्ट पर एक पोस्ट है यहां पर भी जिन लोगा ने एक टेक्निशन का डिप्लॉमा या पर घ्री की है है तो वो लगा सकते हैं वो ही apply कर पाएंगे प्रजिटेशन नं का गया है उसका लेक्री चार पोस्ट 되면 यहाँ पर जनोंग ने आई टिए-ल Questo से थी टरेट से तो वह यहां पर apply कर सकते हैंि एक नेस्ट पोस्ट सेंट्रल जंडरल के ड्यूटी आटेंडेंट्स की और चास पोस्ट है आउट्सोसिंग की भरती है कॉंटेक्ट नहीं है आउट्सोसिंग की है और इंडिया पर 15,000 रुपए बेतर नहीं गाएगा आटेंडेंट्स के लिए मेडिकल रिकॉर्ट टेक्निशन की कॉंटेक्ट बेसेस पर भरती है तीन पोस्ट है चौंटे से आर 580 रुपए बेतर नहीं गाएगा आपका यहां पर 12 पास होना चाहिए और यहां पर डिप्रोमान कंप्यूटर एप्लिकेशन फ्रॉम ए रॉकस्न यानि कि मानता प्राप तनस्थान से कंप्यूटर एप्लिकेशन का डिप्रोमा होना चाहिए तो आप इस पत के लिए अप्लाई कर सकते हैं नेस्ट पदेंडेंडेंडेंड का पांच पोस्ट हैं आउट्सो से यहां पर भरती हैं 15,000 रुपए बेतर नहीं यहां पर आपका का फर्ष्ट कोली के संदस्थी पास होना चाहिए इसके पास उसके बाद मस्ट पोसिजेश लेव अतेंडेंडेंड को अथहां इंटरमेडियर लेब जुदेंडेंड बॉकेशनल को से कंदेट रेपर देटबॉर्ड ऑप एंटर एजूकेशन को नांतने है तो आप अप्लाई कर सकते हैं नेस्ट पद हैं लेब टेखनेशन का 21 पोस्ट है बेता नहीं यहां पर 32 याद 670 रुपए यहां पर बलुटी ए फिर्म युलटी हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इंटरमेडिएट वी ओ सी वित वन यिर आप में इस इन गोउर्मेंट हॉस्पीटल याइनकी आपने अपरिंट्रेंटियू नहीं इस such तो फ्रेंट्स यहाँ पर आप दोनों एप्लाई करेंगे बीस्सी एमल्ट यह दिमल्ट नेश्ट पर देख सकते हैं मस्ट पोसेज डिम आई टी कोर्स प्राव में लेको कुछ नाई इंस्टिटूशन मस्ट बिशिटर रेप्स अब हम पत के वारे उमसे बात कर रहे हैं औक क्यूपिसनल थेरिपस्ट की पोस्ट है एक पोस्ट है फार्मसzwischen गरेटू की बारा पोस्ट है यहाँ पर फार्मेशी में यहां पर दी फार्मा, बी फार्मा एंड आपका हाई स्कूल पास होना चाहिए अंध्रप्रदेश सरकार के दौरा एंड यहां पर लिखा हुआ है Intermediate Procational Course in Pharmacy Recursionate by Government of आंध्रप्रदेश Must be registered with the आंध्रप्रदेश Pharmacy Council in case of candidates possess both D-Pharma and B-Pharma the maximum percentage secured in any of the above cell be considered तो फ्रेंट्स यहां पर B-Pharma, M-Pharma, D-Pharma वाले candidates apply करेंगे लेकिन जो फ्रेंट्स यहां पर इक बात है वो है कि यहां पर सब आंध्रप्रदेश वाले candidates ही apply का सकते हैं अध्रत राज्यों के candidates यहां पर apply नहीं करेंगे क्वेटे मैं नेस्ट पद है निकृल साइकिस्ट की एक पोस्ट है फिजो थेरप्रिस्ट बख़ुंब की दो पोस्ट है जीखडू ठबॉस्टिवल्ड की दो पोस्ट है की दो पोस्ट है इसप Exactly यह वरकर कम वाच्मेंघ्र की नौ पी नो के नाम से तेरा पोस्ट है इस प्रकार टोटल 117 पोस्ट नहां पर निकाली गई है तो प्रेंट से अब हम बात करते हैं कि वेकेंशी कहां से निकाली गई है तो सबसे पहले हम देखेंगे गौवर्मेंट ओप अंध्रदेश हेल्थ मेडिकल एड फैम्ली वेलपेर डिपार्टमेंट तो प्रेंट से गौवर्मेंट ओप अंध्रदेश यान कि अंध्रदेश सरकार के द्वारा वेकेंशी निकाली गई है तो यहां पर एप्लिकेशन आर इन्वाइटेट प्रॉम 6-8 2022 यहां पर लिखा हुआ अप्लिकेशन आर इन्वाइटेट फ्रॉम इरिजिबल कंडिट्स फोर एक्विट्मेंट वेरियस पोस्ट इन हैल्थ इंस्टिटूशन ऑप अरनत पुरमवू दिस्टिक अंटर दा कंट्रॉल ओप दा डी सी डी मेंचों पिंस्पलों कॉर्मेंट मेडिकल कॉलिज एंड सुपिंदेंड और गॉर्मेंट जनरल हॉस्पिटल अनंत पुरमवू ओन कॉंटेक्ट एंड आउट्सोर्सिंग बेसेज तो यहां पर आपकी ओनलाइन फॉर्म बरे जाएंगे आउट्सोर्सिंग एवं कॉंट्रिक बेसिस की भरती है आविजन केर सब्सक्राइब करने को नहीं मिलेगा तो यह है इसका फाइनल नौटिपिकेशन यहां पर कोछ इंपूर्ट डेट दी गई है आप इनको भी देख सकते हैं इसी ओप नौटिपिकेशन पांच अगस्त को इसका नौटिपिकेशन जा रहे हुगा च्छै अगस्त से इसके टो सब्सक्राइब करेंड तो सब्सक्राइब को इसके अगस्त हो जाएगा थे रहे हैं यहां पर जिलनों इच को एच के राइट यह है देखना तो यहां से देख सकते हैं एप्लिकेशन फीज भी आँसे देख सकते हैं अबाकि डिटेल यहां पर इनौने मेंशन की है इस पीडियेप फाइल को आप हमारे टेलिग्राम पेज पेटलोजी पेटाजय वहां से डाउलोड कर सकते हैं और इस वीडियो के नीचे हम डिस्केप्सिल में लिंक देदेंगे जहां से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं तो फ्रेंट्स यह था आज का अपडेट आज का जॉब नॉटिपिकेशन मिलते हैं गली वीडियो में थैंक यू सो मच जैहिंद